चित्रा हैरानी के साथ खुद से कहती है ये कैसे हो सकता है ये टाइप राइडर अपने आप कैसे चल रहा है और अनुराग वो कहां पर है मेरे जाने से पहले वो यहीं पर तो बैठ कर अपनी कहानी टाइप कर रहा था टाइप राइडर को अपने आप चलता हुआ देखकर चित्रा की होश उड़ गए थे उसके समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा कैसे हो सकता था चित्रा की रूह काम गई थी टाइप राइडर के बटनों की टक टक की आवाज अभी भी कमरे के अंदर गूँच रही थी वो अभी भी अपने आप चल रहा था जब भी टक टक की आवाज चित्रा की कानों पर पढ़ती थी वो डर से काम जाती थी चित्रा कमरे की चारों तरफ अपनी नजरे खुमाती है अनुराग को ठूंटी है पर जब उसे कमरे में कहीं पर भी वो नजर नहीं आता है तो चित्रा की नजरे फिर से टाइप राइटर पर आकर जम जाती है जिसके बटन तेजी से एक साथ दबते जा रहे थे चित्रा हिम्मत करते हुए अपने कदम टाइप राइटर की तरफ बढ़ाने लग जाती है जैसे जैसे चित्रा अपने कदम टाइप राइटर की तरफ बढ़ाते जा रहे थी उसके दिल की धड़कने तेज होते जा रहे थी उसका दिल जोरों से धड़कने लग जा था चित्र चित्र टाइप राइटर के एकदम नस्दीक पहुँच गयी थी. वो टाइप राइटर को बड़ी गौर से देखे जा रहे थी. उसे वक्ट उसकी नजर टाइपErाइटर पर जो टाइप हो रहा था उस पर पढ़ जाती है. चित्रा टाइप राइटर पर जो टाइप हुए जारा था उसे पढ़ते हुए खुद से कहती है अगला शिकार तू है जैसे चित्रा टाइप राइटर पर लिखे ये शब्द पढ़ती है उसके अंदर का डर और भी जादा बढ़ जाता है चित्रा एक टक नजर से टाइप राइटर को ही देखते रहती है उसके मन में न जाने क्या आता है वो अपना हाथ आगे बढ़ाने लग जाती है उस टाइप राइटर को छूने के लिए जैसे चित्रा टाइप राइटर को छूती है टाइप राइटर की बटन दबना थम जाते हैं और उसी के साथ एक पल के लिए चित्रा की सांसे भी थम जाती है अचानक से कमरे के अंदर खामोशी चा जाती है टाइप राइटर पूरी तरह से थम जुगा था उसके अंदर जरा से भी हलचल नहीं हो रही थी कमरे के अंदर बनी हुई थी कि उसी वक्त चित्रा को पुकारते हुए एक आवाज सुनाई देती है चित्रा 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 ये आवाज कहीं और से नहीं बल्कि चित्रा के पीछे से आई थी चित्रा जब पीछे पलटती है तो देखती है उसके पीछे कोई और नहीं बलकि अनुराग खड़ा हुआ था अनुराग की बदन पर शर्ट नहीं थी उसका सीना चित्रा को एकदम साफ दिखाई दे रहा था जिस पर कई सारे बाल थे उसने बस पैंट पहन कर रखी होई थी चित्रा ने अनुराग को इस तरह बेढ़ंग तरीके से कपड़े पहने हुए पहले कभी नहीं देखा था अनुराग भारी आवाज में चित्रा से पूछता है तुम यहां मेरे कमरे में क्या कर रही हो चित्रा चित्रा नुराग के सवाल का जवाब ना देते हुए अपने ही मन के सवाल अनुराग से पूछ पढ़ती है मैं यहां पर क्या कर रही थी अनुराग वो छोड़ो तुम तो यह बताओ कि तुम कहां गए थे वो भी इतने रात में अनुराग तुरंट जवाब देता है वो मैं बाहर टेहलने के लिए था चित्रा वो क्या है ना लिखते-लिखते मेरा मन उपकिया था तो सोचा थुड़ा बाहर टेहल कर आ जाता हूँ चित्रा अनुराग के अर्धनगन जिस्म को देखते हुए कहती है टेहलने गए थे वो भी इस तरह तुम्हारे पास शर्ट नहीं है क्या पहनने के लिए अनुराग चित्रा को कुछ अजीब सा इशारा करते हुए कहता है शर्ट तो बहुत है चित्रा पर मेरे अंदर गर्मी बहुत है इसलिए उस गर्मी को कम करने के लिए शर्ट नहीं पहनी और ऐसे ही चला गया अनुराग ने चित्रा को आँखों से कुछ इस तरह इशारा किया था कि वो तुरंत अनुराग से अपनी नजरें दूसरी तरफ कर लेती है जैसे उसे खुद शर्बा रही हो जब चित्रा अनुराग से कुछ नहीं पूछती है तो अनुराग ही चित्रा के चारो तरफ खूमते हुए उसे उपर से लेकर नीचे तक देखते हुए भारी आवास में पूछ पढ़ता है मैं कहां गया था मैंने पूरे कपड़े क्यों नहीं पैने है ये सब तो तुमने जान लिया चित्रा पर अब क्या तुम मुझे बताओगी कि तुम यहां मेरे कमरे में क्या कर रही हो वो भी मेरी गैर मौजूदकी में चित्रा के मन में ना जाने क्या आता है उसे अनुराग को सब कुछ सच बताने का मन कर रहा था इसलिए वो भी उससे तीके लेजे में ही बोल पड़ती है मुझे भी तुम्हारे कमरे में आने का कोई शौक नहीं अनुराग इस कमरे में रखा क्या है अनुराग कुछ गुस्से के साथ कहता है अगर शौक नहीं है तो तुम मेरे कमरे में क्या कर रही थी बताओगी चित्रा तुरंथ पलट कर कहती है वो तो तुम्हारे कमरे से टाइप ट्राइटर की बहुत तेज देज जावाज आ रहे थी कहीं यूग की नीद न खुल जाए इसलिए तुम्हें टोकने के लिए आई थी कि तुम धीरे टाइप करो पर जब मैं यहां पर पहुँची तो मैंने देखा टाइप ट्राइटर अपने आप चल रहा था अनुराग हैरानी के साथ चित्रा से कहता है यह तुम क्या बोल रही हो चित्रा जब मैं कमरे में नही था अनुराग सच में टाइप राइटर अपने आप चल रहा था मैंने खुद अपनी आँगों से देखाया उसे चलते हुए अनुराग चित्रा की बात को मजाग समझते हुए कहता है तुम्हारी आँखों में तुम मुझे नीन नजर आ रही है चित्रा और तुम कहा रही हो कि तुमने खुट टाइपराइटर को अपने आखों से चलते हुए देखा है तुम अभी पर नीन में हो क्या चित्रा अपनी बात पर अड़े रहते हुए अनुराग से कहती है मैं नीन में नहीं हूँ अनुराग अपने पूरे होश में हूँ ये टाइप राइटर सच में अपने आप चल रहा था इसमें कहानी टाइप हो रही थी अनुराग चित्रा की बाद पर गौर फर्माते हुए कहता है पर जैसे ही वो टाइप राइटर में लगे पेजस की तरफ देखती है, शौक्ड रह जाती है टाइप राइटर में लगे पेजस पूरी तरफ ब्लैंक थे, उन पर कुछ भी टाइप किया हुआ नहीं था चित्रा इतनी ज्यादा शौक्ड हो गई थी कि कुछ भी बोल नहीं पा रही थी, अनुराग ही फिर खुद बोल पड़ता है इनमें तो कुछ भी टाइप किया हुआ नहीं है, चित्रा तुम भी रख कुछ भी बोलती हो बला टाइप राइटर में कब से अपने आप कहानी टाइप होने लग गई, अगर ऐसा होता तो हम लेखकों की जरूरती क्या होती बस लोगे टाइप राइटर खरीदते और फिर हर को ही लेखक होता चित्रा अपनी बात पर फिर एक बार जोर देते हुए कहती है मेरा यकीन करो अनुराग में सच कह रहे हो मैंने खोद देखा था इसे चलते हुवे बल्कि इस पर तो ये भी लिखा हुआ था कि अगला शिकार तू है जैसे चित्रा ये बात बोलती है अनुराग भारी आवाज में चित्रा को घुरते हुए कहता है उसने सही लिखा था अगली शिकार तू है जैसे चित्रा अनुराग के मुझे ये बात सुनती है उसका पूरा शरीर सुन पड़ जाता है चित्रा हकलाते हुए अनुराग से कहती है क्या कहा अनुराग तुमने? अनुराग अपनी बात को बड़ी चालाकी के साथ बदलते हुए कहता है मैंने कहा टाइप राइटर में कुछ ऐसा नहीं लिखा हुआ था तुम्हें दिखने ही रहा सब पीज ब्लैंक है ये सब तुम्हारा वेह में और कुछ नहीं चित्रा फिर कहती है पर अनुराग चित्रा अपनी बात पुरी करती है उससे पहले अनुराग उसे बीच में टोकते हुए गुस्से के साथ बोल पड़ता है मैंने कहा न चित्रा ऐसा कुछ नहीं हुआ था तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आ रही है क्या हर बार पहस करना ज़रूरी है क्या अनुराग ने ये बात इतने गुस्से में बोली थी कि उसकी आवाज कमरे के अंदर कूंचने लग गई थी अनुराग चित्रा को गुस्से से खोड़ने लग जाता है जब चित्रा अनुराग की गुस्से से भरी होई आखों की तरफ देख पीली रोशनी की कमी है इसका मतलब यह हुआ कि अनुराग ही इतना कहकर चित्रा खुद चुप हो जाती है वो खुद इस बात को अभी तक कबूल नहीं कर पा रही थी कि अनुराग काला साय हो सकता है अनुराग चित्रा पर फिर गुस्सा करते हुए कहता है मेरे टाइप इद्मी का एहसास करवा सकता हूं अनुराग के यह बात कहते ही चित्रा और ज्यादर डर जाती है वो तुरंत अपना एक कदम टाइप राइटर के पास से पीछे खीचती है और कमरे से बाहर जाने लग जाती है अनुराग अभी भी उसे रोकता नहीं है बलकि वो तो अभी की बून में हलचल बंद होती है तो यूग को वापस से चित्रा का चेहरा नजर आने लग जाता है चित्रा यूग से नम आखे और नम लहचे के साथ कहती है यूग बेड़ा मैं तुम्हें बता नहीं सकती उस रात मुझ पर क्या बीत रही थी जब मैंने अनुराग की वो ग अपने मन से ये बात कही कि हो सकता है कि शायद मुझसे देखने में कोई गलती हो गई हो वो आँखे उस काले साय से मिलती ना पर उस रात मुझे कई सुराग मिले थे पहले बीच जंगल में अनुराग की कुड़ते का मिलना फिर ग्रेवयार कुठी के दरवाजे का खुला पर टाइप राइटर का अपने आप चलना अनुराग का खुद उस कमरे में ना होना और फिर सबसे जरूरी अनुराग का मुझसे वो बत्तमीजी से बात करना यह सारी सुराग मुझे मजबूर कर रहे थे ये बात कबूलने के लिए कि अनुराग ही वो काला साय है पर कहते ह ना सच करवा होता है उसे एक नएक दिन कबूल करना ही होता है और सुबह होते होते ना चाहते हुए भी मुझे ये बात कबूल करनी पड़ी कि अनुरागी वो काला साया है इतना केकर चित्रा चुप हो जाती है उसकी आंखों से एक बार फिर आंसु बहने लग गए थे इस मेरी अगर कोई मदद कर सकता था तो वो प्रशान था इसलिए मैंने प्रशान को फिर एक बार मुझसे मिलने के लिए बुलाया लेकिन इस बर घर पर नहीं योग बेटा बलकि तुम्हारी स्कूल में चुट्टी के वक्त क्योंकि अब इक यही बहाना मेरे पास बचा हुआ था इससे प्रशान्थ और मैं मिल भी लेते और अनुराब को मुझे पर शक भी नहीं होता इसलिए मैंने फोन पर प्रशान्थ को मिलने के लिए बुलाया मैं चाहती तो प्रशान्थ को फोन पर ही सब कुछ बता सकती थी पर ये बात इतनी बड़ी थी कि फोन पर सब कुछ समझाना मुश्किल होता इसलिए मैंने उसे मिलने के लिए बुलाया और जब प्रशान्थ मुझसे मिलने के लिए आया तो मुझे वो बात पता चली जो उससे मिले बिना कभी पता नहीं चाहती इतना कहती ही आसू की बुंद के अंदर फिर से हलचल होनी शुरू हो जाती है यूग को सब कुछ धुनला नजर आने लग जाता है कुछ दिर बाद जब चीज़ें क्लियर होती है तो यूग देखता है कि प्रशान्थ और चित्रा नदी के पास बैटे हुए थे और वही पर उनसे खुछ दूरी पर ही यूग और बिंदू रेत के टीले बनाते हुए आपस में खेल रहे थे वो अपनी ही दुनिया में खुश थे और दूसर står लेक最近 सबस्क्राइब भाबु यह वो काला साय के साथ और यहां प्लीरग बनुराग के सकते है कैसे नहीं वो भक्षानर का वंशच है तो उसके लिए काला साया होना कोई बड़ी बात है क्या प्रशान्त कहता है हाँ आप सही बोल रही है भापी जी लेखक बाबु भक्षानर वंश से है मैंने तो पहले ही कहा था कि आप यहां से चले जाए पर आप ही मेरी बात नहीं मानी अभी भी ही वक्त है मैं तो कहता हूं ओआप युक को लेकर यहां से चले जाएए वापस ग्रेवियार्ट को टी जाहिए ही मत चित्रा को चिरते हुए कहती है प्रशांत जी आप मुझे हमेशा यहाँ से जानी का ही क्यू बोलते रहते हैं मैंने कहा ना आपसे कहां से यहाँ से नहीं जा सकती प्रशांध तुरंट पलड़ कर कहता है पर क्यों बापर को एक टक देखते हुए उससे कहता है पर क्या लेखक बाबू आपसे प्यार करते हैं भाबी जी चित्रा मायोसी के साथ कहती है करते हैं नहीं प्रशान ची करते थे जब वो शहर में थे बस वो यहां आकर बदल गए पता नहीं उनके साथ यहां पर क्या हुआ पर मेरे मन में तो आज भी वही अनुराग बसा हुआ है जिससे मैं कॉलेज में मिली थी जिससे मुझे प्यार हुआ था और मैं उसी प्यारे अनुराग को बचाना चाहती हूँ प्रशान चित्रा को एक टक देखते हुए पूचता है आप कैसे बचाएंगी लेखक बाबू को भापी जी इन सतियों से है पुराने ये है यक्षिनी के कहाने यक्षिनी एक आग है यक्षिनी तिरन ख्वाब है